देखिए, मैं यहां आया, मैं आपसे गले मिलने आया, आपकी बात सुनने आया, आपके सपनेों के बारे में सुनने आया, हिंदुस्तान के होम मिनिस्टर ने फोन उठाया, आपके चीफ मिनिस्टर को फोन लगाया, कहा, राहूल गांदी को स्टूडन्स से नहीं मिलने दिना है हेमानतोजी ने यहां पर आपके जो लीडरशिप है प्रिंसिपल्स हैं उनको फोन लगाया कहा राहुल गांदी असायम के स्ट्यूडन्स से असायम के शात्रों से 39 के चूडन्स से नहीं मिल सकता है और इसलिए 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 मैं यहां नहीं आ पाया मैं आपको सिर्फ एक बात बताना चाहता हूँ आपको आपको नौर्थीस के स्टूडन्स को हिंदुस्तान के स्टूडन्स को गुलाम बनाने की कोशिश की जा रही है यह हो रहा है हिंदुस्तान में आपको कहा जा रहा है कि आप सोचो मत आप सपने मत देखो जो आपको बताया जा रहा है उपर से उसको आप सुन लो मैं आप से यहां कहने को आया हूँ आप हिंदूस्तान के भविशे हो अगर आपने सोचना बंद कर दिया अगर आपने सपना देखना बंद कर दिया तो हिंदुस्तान खतम हो जाएगा हिंदुस्तान नहीं बचेगा क्योंकि हिंदुस्तान आपकी शक्ति पर चलता है यह राहूल गांधी की बात नहीं है राहूल गांधी इसमें जरूरी नहीं है यह हिंदुस्तान के बविश्य हिंदुस्तान के स्ट्यूडन्स की बात है यहाँ पे नौर्टीस्ट में आपकी भाशा को दबाया जा रहा है आपके इतिहास को दबाया जा रहा है आपके कल्चर को दबाया जा रहा है आपके एंसेस्टर्स ने जो आपको कहा उसको ये रद करने की कोशिश कर रहे है आप ये नहीं होने दो ये कभी नहीं होने दो आपको कोई डरने की जरुवत नहीं है किसी स्चुडेंट को डरने की जरुवत नहीं है आप इस देश के भविश्य हो जो सपना आप देखना चाते हो जो आप करना चाहते हो जो आप पहनना चाहते हो वो आप करो कोई आपको नहीं रोक सकता है दिल से आप सब को धन्यवाद कि आप यहां आए आपने मुझे इतना प्यार दिया मैं भी आपको प्यार देता हूँ I love all of you I love all of you Thank you